शेडोल चले के बुढ़ार MPB कार्यलाई की करमचारी खेरहा थाना शेत्र के ग्राम बरतरा बिजली राजस्व वसूली वा लाइन विच्छेद करने गए थे जहां कुछ ग्रामिणों ने करमचारियों पर हमला कर मारपीट कर ली करमचारियों के साथ मारपीट की घटना वहां मौजूद एक सरक्ष ने अपनी मुबाइल कैमरे में कैट कर ली जिसकी बाद पुलस ने तीन आरोपियों को गिरफतार कर लिया है शेडोल जिले के बुढ़ार MPB कारेले में साहयक लाइनमेन की पद पर कारेलत दवासिह अपने अन्य करमचारी अधिकारियों के साथ खेरहा थाना शेतर के ग्राम बरतला बिजली विराजस्व वसूली वर लाइन विच्छेद करने गए थे जहां मोहन बेगा का बिजली बिलबकाया हुने पर बिजली कनेक्शन काटने की कारवाई की जा ड़े थी इसे दुराण मोहन बेगा शिवलाल बेगा समेत एक अन्य ग्रामिन द्वारा करमचारियों पर हमला कर दिया और साहयक लाइनमेन दवासिह को लात घूसों से मारने लगे वगला दबा कर मारने का प्रयास किया इसी तरह सभी कर्मचारी अपनी जान बचा कर महां से भागे और मामली के शिकायत खेर हाथ ठाने मुखी शिकायत के अधार पर पुझसे तीन लोगों के किलाव सरकारी कार में बाधार डालनी समेट अनिधाराओं के ताहत मामला दर्ज किया है सब्सक्राइब करने लगा बड़ी मुष्कित से तीन चार आदमी मिल करके उसको छुडवाए जैसे जैसे चुडवाए तो अपने घर्ष डंडा लाए भी डंडे से पुरा प्रहार करने लगा बट मुष्कित सभी के सभी लोग 407 से वहां जो विवागी प्रदत्य सब्सक्राइब के साथ गाली का लोच कर मार पीट कर रहे ते उसी दुरान वहां मौजूद एक शक्ष ने उनके इस करतूत को अपने मुबाइल में कैत कर लिया इस वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि किस तरह से एंपीबी के करमचारियों के साथ ग्रामीन मार पीट कर कर ड़िय। इस मामने में बोस का कहना है कि तीन लोगों के किराफ मामला दर्ज कर उन्हें गिराफतार कर लिया गया है यह हमारा एक अनुभाग का थाना खेरा है उसका एक गाओं है वहाँ पर यह स्योपरसाद बैगा की कुछ बिजली बकाया था तो बिजली भाग के सायक लाइनमेन हैं दवासी गौण वहाँ पर जो की बकाया था पैसा नहीं दे रहा था तो बिजली काटने गए हुए थे जिस पर से वह स्योपरसाद बैगा और उसके भाई मौती बैगा मोहन बैगा इन लोगों ने मिलिक से मार पीट किया है तो इस पर थाना खेरा में अपरात पंजी बद्ध हुआ है धारा 94, 343, 353, 356 इनकी धारों के ताहर अपरात पंजी बद्ध हुआ है और एक तीन आरोपी गरपतार कार कोट में पेश किये गए शारोल से निर्मल जैस्वाल के रिपोर्ट